नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, बहुत ज़्यादा तंदुरुस्त होंगे और भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पे बनी होगी। तो आज के वीडियो में मैं दिखाना चाहती हूँ आपको कैसा हमारे घर में सावन मनाया जाता है और सावन में हम लोग क्या-क्या बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ मूर्ति जो कि शिवलिंग है और शिवलिंग ये यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं। तो हमारे यहाँ ऐसा रिवाज है कि हम लोग सावन में, मतलब आप करना चाहो तो, अगर नहीं करना चाहते हो तो हमारे भोलेनाथ जी बहुत सीधे साधे हैं। लेकिन मैंने सोचा था आपकी कि मैं मिट्टी के जो शिवलिंग होता है उसको बनाऊंगी और उससे पूजा करूंगी। तो मिट्टी के शिवलिंग पति पत्नी मिल के बनाते हैं, जैसा कि मिश्रा जी और मैं बना रही हूँ। तो मिश्रा जी अर्घा बना रहे हैं, मतलब कि जिसमें शिव जी को रखना होता है, और बहुत ही ध्यान से, बहुत ही प्यार से बना रहे हैं क्योंकि शिव भक्त हैं वो और मैं भी हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हो मैं सोमवार हमेशा रहती हूँ व्रत, और अभी तो सावन चल रहा है तो सावन में कुछ अलग ही महत्व है, तो इसलिए बहुत अच्छे से अर्घा बना रहे हैं। और यहाँ पे फ़ोन आ गया था मिश्रा जी का, तो वो मैंने उनके कान पे लगा दिया। वो आप लोगों को नहीं दिख रहा है क्योंकि वो शायद नहीं दिख रहा होगा। और ये अर्घा बहुत अच्छे से बन के कंप्लीट हो चुका है। तो ये आगे का जो भाग होता है जहाँ से आप पानी वानी डालते हो तो नीचे बहता है ना, ये वो वाला हिस्सा है। और आप देख सकते हो देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो ऐसे ही पूरी प्रतिमा बहुत अच्छे से बनाया था। और हाँ, नहा धोकर मिश्रा जी पूजा कर चुके थे, मैं नहा चुकी थी, लेकिन मैंने अभी पूजा नहीं किया है। और टाइम हो रहा था करीब पाँच पाँच वाज के आसपास रहा होगा, क्योंकि बहुत सुबह उठे थे हम लोग चार बजे। और फिर यहाँ पे मिश्रा जी बना रहे हैं, उन्होंने मुझे बस रोक दिया कि तुमने हाथ तो लगा ही दिया है, बाकी तुम अपना अलग काम देख लो, मैं ये वाला काम कर लेता हूँ। तो थोड़ा सा आप देख सकते हो कितना प्यारा बना है। वैसे भी सुंदरता में हमारे शिव जी के समान कौन सुंदर है, उनके आगे सब कुछ बेकार ही है, क्योंकि वो बहुत सुंदर हैं। हम या आप उनकी प्रतिमा को नहीं बना सकते हैं, लेकिन फिर भी जितना उन्होंने हमें दिमाग दिया है, जितना उनका उनका दिया हुआ हमारे पास गुण है, उससे हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं और अपने ढंग से पूजा करने की कोशिश करते हैं कि उनको हम खुश कर सकें।
तो यहाँ पे अर्घा बनके तैयार हो चुका है और शिवलिंग बन गई है। तो मैंने सब कुछ हरा हरा पहना हुआ है, हरा चूड़ी, हरी साड़ी, हरा नेल पेंट, क्योंकि कहते हैं ना सावन में अगर आप हरा पहनते हो तो शिव जी प्रसन्न होते हैं और पर्यावरण भी, हमारी जो प्रकृति होती है सब कुछ हरा हरा होता है बारिश के कारण। तो इसलिए मैंने हरा हरा पहना और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, क्योंकि शिव जी के जो दिन होते हैं ना वो सच में एक सुकून देने वाला दिन होता है। मतलब इतना अच्छा लगता है कि मैं आप लोगों से क्या कहूँ। और ये यहाँ पे जो आँख और नाक बनाने के लिए जो लकड़ी थी वो थोड़ा सा चिकनी कम थी, तो उससे ज़्यादा अच्छा नहीं आता, इसलिए मैंने ये वाली दिया, उनको अच्छे से करके दिया। और ये यहाँ पे आप देख सकते हो कितना बढ़िया अच्छे से एकदम आँख, नाक, कान सब कुछ बना रहे हैं मिश्रा जी। मैं फिर से एक बार दोहराना चाहूँगी कि शिव जी की प्रतिमा बना हम लोग नहीं बना सकते, क्योंकि वो तो बहुत सुंदर हैं, वो तो देवादि देव महादेव हैं हमारे। लेकिन फिर भी हम अपने हिसाब से बस एक कोशिश करते हैं छोटी सी उनको खुश करने की, वरना अगर आप एक लोटा पानी भी सच्चे मन से चढ़ा देते हो ना तो उससे भी हमारे भोलेनाथ बहुत खुश हो जाते हैं। तो ये वाली मूर्ति आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप भी ऐसे करते हो तो उसको भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ये यहाँ पे अर्घे पे रख दी गई है। इसके बाद सबसे लास्ट में अब बनाएंगे हम लोग जो नाग होता है, जो कि शंकर जी का विशेष आभूषण होता है उसको। तो ये यहाँ पे मिश्रा जी ने स्टार्ट कर दिया है बनाना। और ये नाग बनाना बहुत ही आसान होता है, बस इसमें अब हल्का सा आगे की तरफ मुंह चपटा सा कर देंगे और बस अब हमारा नाग कंप्लीट हो गया, हमारी शिवलिंग भी कंप्लीट हो गई है। तो कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
तो सॉरी, तो सबसे पहले माफ़ी चाहती हूँ क्योंकि बहुत देर में आई आप लोगों के सामने, एक्चुअली बहुत ज़्यादा काम था। तो अभी मैं, मैं रेडी हो गई हूँ और मैंने मूर्ति बना ली है जैसा कि आप लोगों ने देखा। अब चलिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि मैं कैसी पूजा करती हूँ।
तो ये है पूजा की थाली जिसमें है फूल और बाती, दिया और बाती, माचिस, एक जनेऊ है और एक वो क्या बोलते हैं सुपारी है, साथ में दक्षिणा, सिंदूर और लौंग, इलायची और भस्म है, गुड़ है, थोड़ा सा फल है चढ़ाने के लिए। और, और इसमें जो भी है आप देख सकते हो, बेलपत्र और देवना की पत्तियां हैं।
देवना की पत्तियाँ, समी की पत्ती और सिंदूरदानी जो है और गौर है, तो इसमें सब कुछ पूजा करेंगे हम लोग। और इसमें मैंने रखा है मंदार के फूल, जो कि भगवान शंकर को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैं करूँगी रुद्राभिषेक। उसके लिए मैंने लिया है पंच तत्व पंचामृत, सॉरी पंचामृत लिया है, जिस जो कि दूध और शहद, घी, मेवा और चीनी या मिश्री, गुड़, आप कुछ भी डाल सकते हो, उसके साथ बनाया जाता है। तो पंचामृत के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है पीतल का लोटा, क्योंकि कहते हैं तांबे के लोटे में नहीं चढ़ाना चाहिए पंचामृत, मीठा नहीं डालना चाहिए और स्टील या फिर किसी और बर्तन में शंकर जी को नहीं चढ़ाना चाहिए। ये मुझे पहले पता नहीं था, जब मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया तो फिर मुझे पता चला, तो इसलिए। और ये बेलपत्र की पत्तियां हैं, तो इसमें सब सारी पत्तियों में मैं राम राम लिख रही हूँ और इन्हीं को चढ़ाऊंगी। तो जैसे मैं पूजा करती जा रही हूँ आप लोग देखिए, और अगर मैं कुछ गलत कर रही हूँ, अगर मैं कुछ गलत कर रही हूँ तो उसको आप लोग मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मैं परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ कोशिश करती हूँ एकदम अच्छे से पूजा करने की। और अगर कोई गलती रह गई है तो वो आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट टाइम जब मैं पूजा करूँगी भोलेनाथ की, जब मैं उनको खुश करने की कोशिश करूँगी तो मैं वो चीज़ ज़रूर करूँगी। तो यहाँ पे दिया जल गई है मेरी और मैंने जला दिया है, क्या बोलते हैं, धूप, हाँ धूप मैंने जला दिया है और मैंने चढ़ा दिया है बेलपत्र। तो वैसे मुझे ये सब चीज़ें पहले ही चढ़ानी चाहिए, लेकिन मैंने बेलपत्र पहले चढ़ा दिया था तो जनेऊ मैंने बाद में चढ़ाया है। मिश्रा जी ने बोला कि अब जो एक बार चढ़ा चुकी हो उसको उठाओ मत, तो इसलिए मैंने ऐसे ही ऊपर से रख दिया। इसके बाद अब चढ़ाऊंगी सुपारी, फूल और देवना की पत्तियां, साथ ही हमारी जो समी की पत्तियां होती हैं वो। और उधर रखी है लक्ष्मी गणेश की पूजा, क्योंकि गणेश जी की प्रतिमा सिंगल नहीं है तो इसलिए लक्ष्मी गणेश साथ में पूजा करती हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कोई भी आप पूजा करो उसमें आप गणेश जी जरूर रखो, वरना पूजा अधूरी मानी जाती है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे गणेश जी की प्रतिमा भी रख दिया है। और ये आम और फल चढ़ा दूंगी सब बाद में, क्योंकि आम और फल ज़रूर चढ़ाने चाहिए, मतलब आम ज़रूरी नहीं है, फल होना चाहिए, वो कोई सा भी फल हो सकता है जो आप चढ़ाना चाहो। फिर मैं लगाऊंगी चंदन और उसके बाद भस्म छिड़क दूंगी थोड़ा सा भोलेनाथ पे। और गणेश जी पे मैंने धूप भी चढ़ाई है, आप लोगों ने शायद गौर किया हो। और सिंदूर चढ़ाऊंगी सिर्फ और सिर्फ लक्ष्मी जी को और गौर में, क्योंकि शंकर जी को सिंदूर नहीं चढ़ाया जाता है। आप लोग अगर जानते हो तो बहुत अच्छा है, नहीं जानते तो कोई बात नहीं, मैं बता दे रही हूँ। अब मैं यहाँ पे पाठ कर रही हूँ और पाठ करने के बाद फिर हवन और आरती होगी।
पाठ करने के बाद अब कर दूंगी मैं हवन। हवन मैं कर चुकी हूँ और उसके बाद फिर करूँगी मैं आरती। तो आरती कर, जब भी आप हवन करो, हवन के बाद में आरती करना चाहिए। बहुत से लोग हवन के पहले करते हैं, लेकिन मैं हमेशा हवन के बाद करती हूँ। तो वो आप अगर पहले करते हो तो वो मुझे बताओ, और अगर आप बाद में करते हो तो वो भी आप मुझे बता सकते हो। रीज़न के साथ बताइएगा, जिससे कि अगली बार मैं भी अगर गलत कर रही हूँ तो मैं भी चेंज कर लूँ। और फिर उसके बाद अब दूंगी मैं गौर माता को सिंदूर, और उन्हीं से मैं सिंदूर लूँगी, क्योंकि सिंदूर का बहुत महत्व है हमारे धर्म में, जैसा कि आप सभी जानते हो।
तो कुछ ऐसे पूजा करती हूँ मैं। और ये रहा मेरा भगवान शिव को प्रसन्न करने का, खुश करने का तरीका। आप लोग कैसे करते हो, क्या क्या करते हो, वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और अगर आप कोई और वीडियो चाहते हो ऐसा, उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और फिर से मिलूंगी एक अच्छे से व्लॉग के साथ। लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर देना। आप मेरे चैनल पे नए हो, पहली बार आए हो तो प्लीज़ Subscribe करते हुए जाइएगा। और जय भोलेनाथ।